गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं गौतम सिंह आज आपके लिए लेकर आया हूँ सफल विद्यार्थी के पांच लक्षण। सफल विद्यार्थी के पांच लक्षण। काक चेष्टा बको ध्यानम स्वा निंद्रा तथैव च अल्पहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पंच लक्षणम। संयम, घृता, सहन शक्ति, सादगी, एकाग्रता। आपको हम इसमें सफल विद्यार्थी के पांच लक्षण के बारे में बताएंगे। अगर आप भी सफल होना चाहते हैं तो आपको ये पांच लक्षण का पालन करना होगा। आगे आप वीडियो को देखते रहें, मैं आपको बताने वाला हूं। सफल विद्यार्थी अगर आप बनना चाहते हैं तो आपके अंदर पांच लक्षण कौन-कौन से होने चाहिए, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा दे ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। विद्यार्थी के पांच लक्षण। श्लोक काग चेष्टा बको ध्यानम स्वा निंद्रा तथैव च स्वाध्यायी अल्पहारी विद्यार्थी पंचलक्षणम। देखिए, कहते हैं एक विद्यार्थी यानी स्टूडेंट का जीवन सबसे कठिन होता है, क्योंकि इनके जीवन में कि सारी तप होते हैं और खुद को कष्ट देते हुए ज़िंदगी की सीढ़ियों में आगे चढ़ते रहते हैं। हमारे वेद शास्त्रों और पुराणों से ही विद्यार्थियों के लक्षणों के बारे में बताया गया है कि जो आज के समय में विद्यार्थी को पता नहीं है। तो आइए हम आपको बताते हैं विद्यार्थी के पांच लक्षण। कौए के समान इच्छा, यानी संस्कृत श्लोक में एक शब्द है काग चेष्टा, यानी कि कौए के समान इच्छा होना। एक अच्छे विद्यार्थी यानी स्टूडेंट की इच्छा हमेशा कौए की जैसा होती है और हमेशा और अधिक पाने की चाह में रहता है और किसी दूसरे के पास कुछ होने पर उससे छीन लेने की इच्छा रखता है। यानी कि एक विद्यार्थी हमेशा ज्ञान लेने की चेष्टा रखता है। बकुले के समान ध्यान, यानी कि बकुले समान ध्यान यानी कि बको ध्यानम। एक स्टूडेंट का ध्यान बगुले की तरह होना चाहिए, जिसका अर्थ है कि एकदम निशाने में और नज़र न चूके। जिस तरह बगुला नदी के किनारे बैठकर मछलियों में ध्यान लगाता है, और उसी तरह एक स्टूडेंट को किताबों में ध्यान लगाना चाहिए। कुत्ते के समान निंद्रा, यानी कुत्ते के समान निंद्रा यानी कि ज्ञान निंद्रा। हिंदी में श्रा का अर्थ है कुत्ता, और यहाँ कहा गया है कि एक स्टूडेंट की नींद बिल्कुल कुत्ते के जैसे होनी चाहिए, जिस तरह एक कुत्ता घर में हल्की सी आहट होने पर जग जाता है, उसी तरह एक स्टूडेंट को भी हमेशा चौंकना रहना चाहिए और सोना चाहिए कि वो अपने पढ़ाई करने के समय में बिना कहे या किसी अलार्म के बिना उठ जाए। अल्पहारी, यह एक स्टूडेंट की जीवन की सबसे बड़ी सीख और लक्षणों में से एक होना चाहिए। एक स्टूडेंट को हमेशा अल्पहारी यानी कि कम खाना खाने वाला होना चाहिए, जिससे पढ़ाई करते या स्कूल जाते वक्त उसे नींद नहीं आए। एक स्टूडेंट को हमेशा थोड़ा थोड़ा खाना कई बार खाना चाहिए, न कि एक बार में बहुत सारा। ऐसे करने से दिमाग एक्टिव रहता है और शरीर को नींद और आलस नहीं आती है, जिससे वो बढ़िया तरीके से पढ़ाई कर सकता है और जीवन में कामयाब हो सकता है। स्वस्थ करने वाला, स्वाध्याय करने वाला यानी कि स्वाध्याय यानी कि खुद से पढ़ने की आदत और ललक। एक स्टूडेंट को हमेशा खुद से पढ़ने की आदत होनी चाहिए और इसमें उसे किसी का सहारा लेने से बचना चाहिए। जब कोई विद्यार्थी खुद से पढ़ता है तो उसकी मानसिक शक्ति बढ़ती है, साथ साथ वो और अधिक योग होता है, जिससे उसे आगे जीवन में कोई कठिनाई नहीं होती है। हमेशा पढ़ाई की ललक रखने वाला विद्यार्थी जीवन में बहुत आगे जाता है और तरक्की करता है। दोस्तों, आपसे यही अनुरोध है कि आप खुद से ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई करें। पांच लक्षण जो है आपको विद्यार्थी का, उसका पालन ज़रूर करें, तभी आप जो है सफल विद्यार्थी बन पाएंगे। दोस्तों, आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करें। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you दोस्तों, राधे राधे।